सो हेलो गाइस, एक बार फिर से स्वागत है नई रेसिपी में। तो आज हम आपके लिए लेके आए हैं शकरपारे। तो शकरपारे आप घर में आसानी तरीके से कैसे बना सकते हैं तो इस वीडियो में आप सभी को बताएँगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और हाँ, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो शकरपारे बनाने के लिए हमें चाहिए एक बाउल। तो यहाँ पे मैंने एक बाउल लिया है। बाउल में हमने यहाँ पे मैदा लिया है। तो मैदा हमने लिया है ढाई सौ ग्राम, यानी टू फिफ्टी ग्राम मैंने मैदा लिया है। और उसमें मैंने डाला है एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा और उसके बाद में हमने डाला है साठ ग्राम पानी और उसके बाद में हमने डाला है यहाँ पे फिफ्टी ग्राम घी। तो फिफ्टी ग्राम घी हमने डाला है। उसके बाद में इसे आटे के जैसे हमने इसे गूंद के रेडी कर लेना है। हमारा डो जो है बिल्कुल आटे के जैसे हमने रेडी कर लेना है। जिस तरीके से आप आटा गूंदते हैं उसी तरीके से उतना ही गीला हमने इसे रेडी कर लेना है। तो यहाँ पे हमारा जो है रेडी हो चुका है। तो हम इसको रख देते हैं सेट होने के लिए। तब तक के लिए हम अपना घी रख देते हैं गर्म होने के लिए। तो यहाँ पे हमने घी रख दिया गर्म होने के लिए। तो यहाँ पे हमारा जो है मैदा जो है वो दस मिनट के बाद यहाँ पे देख सकते हैं बिल्कुल सेट हो चुका है और ये टाइट भी हो चुका है। तो घी डालने की वजह से इसे दस मिनट रख देना पड़ता है ताकि ये सेट हो जाए बढ़िया से और टाइट भी हो जाता है मैदा। उसके बाद में हम इसे गोल रोटी के जैसे बेल लेंगे, पर बेलना जो है वो थोड़ा मोटा बेलना है इसको, एकदम रोटी के जैसे पतला नहीं बेलना है, थोड़ा मोटा साइज़ में इसे बेलना है। उसके बाद में हमने इसे स्क्वायर पीसेस में हमने इसे कट कर देना है। इस तरीके से हमने इसे स्क्वायर पीसेस में इसे हमने कट कर देना है, जैसे छोटे छोटे पीसेस में हम इसे कट कर लेंगे। एकदम परफेक्ट साइज़ के, शकरपारे के साइज़ के हमने छोटे छोटे पीसेस में इसे कट कर लेना है और उसके बाद में आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पे हमने बिल्कुल छोटे छोटे पीसेस में इसे हमने कट कर लिया है, बिल्कुल शकरपारे के साइज़ के। और देख सकते हैं इतना मोटा हमने बेलना है, पतला नहीं करना है, बिल्कुल इतना मोटा होना चाहिए। और उसके बाद में हमें जो साइडों साइडों में छोटे छोटे पीसेस जो कटे हुए हैं चूरा साइज़ के छोटे छोटे पीस, वो हम निकाल देंगे, नहीं तो ये शकरपारे हमारे जो चूरा हो जाएँगे। यानी छोटे छोटे पीसेस हमने निकाल के साइडों, साइड वाले वो सारे हमने निकाल के अलग रख देना है और तब हम इसको फ्राई करेंगे। तो इस इस तरीके से हमने इसे निकाल लिया है और इसको प्लेट में एक रख लिया है। इसको हमने फ्राई करना है। तो फ्राई करने के लिए आप चलते हैं। हमारा घी भी यहाँ पे देख सकते हैं गर्म हो चुका है, बिल्कुल परफेक्ट। घी हमारा ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, बिल्कुल लो गर्म होना चाहिए। बस ऐसा हो कि हल्के हल्के से बुलबुले आने चाहिए। जैसे बुलबुले आ रहे हैं ना, बिल्कुल हल्के हल्के से, बिल्कुल ऐसे ही बुलबुले हल्के हल्के से आने चाहिए, तो आपका घी बिल्कुल परफेक्ट गर्म होगा शकरपारे फ्राई करने के लिए। एकदम हल्के हल्के से बुलबुले आने चाहिए तो आपका घी जो है बिल्कुल परफेक्ट गर्म हो चुका है। और इसको हम जब तक के लिए ऊपर नहीं आते हैं तब तक हम कढ़ाई की मदद से इसे हिलाएंगे। इसे किसी spatula या किसी किसी पौनी वोनी से नहीं हिलाना है, इसको कढ़ाई की मदद से हिलाएँगे। इस तरीके से कढ़ाई उठा के हम हिला देंगे ताकि जो नीचे गैस चल रहा है वो इसकी वजह से ये जले ना, क्योंकि नीचे ये पड़ा होता है दस से बीस मिनट, दस से बीस मिनट के बाद ये ऊपर आता है। तो इसलिए हम इसको कढ़ाई की मदद से इसको हम हिला देते हैं ताकि ये ऊपर आ जाएँगे और नीचे जलेंगे नहीं। तो जब ये ऊपर आ जाएँगे उसके बाद में हमने जो भट्टी का फ्लेम है, हमारा गैस का फ्लेम है, उसको हमने हाई पे कर देना ताकि शकरपारा हमारा जो खस्ता होता है वो खुल ना जाए। इसलिए हम भट्टी का फ्लेम जो है वो हाई पे कर देते हैं ताकि ये खुले ना, एकदम बढ़िया फ्राई हो जाए। और उसके बाद में ये देख सकते हैं जो हमारे शकरपारे हैं उसके सभी शकरपारों का मुंह जो है वो खुल चुका है, तो यानी कि मुंह खुल गया, एकदम परफेक्ट बन चुका है। और इसके अंदर तक हमारी चाशनी जो है वो अंदर तक इसके भर जाएगी, बिल्कुल परफेक्ट हमारा शकरपारा रेडी हो जाएगा। तो इसको हम लो, उसके बाद में जब ये थोड़ा सा टाइट हो जाएगा उसके बाद में हम अपना भट्टी का फ्लेम जो है गैस उसको लो पे कर लेंगे और धीरे धीरे इसे 10 से 15 मिनट तक इसका हम 10 से 15 मिनट तक इसे हम लो फ्लेम पे बढ़िया से पका लेंगे ताकि ये बिल्कुल अच्छे से पक जाए। और इसे लाल नहीं करना, बिल्कुल वाइट ही रखना है हमने। तो उसके बाद में ये देख सकते हैं बिल्कुल हमारा जो है वो शकरपारा बिल्कुल पक चुका है और रेडी हो चुका है। तो हम इसको अब एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमने एक प्लेट में इसे निकाल लिया है, बिल्कुल परफेक्ट हमारा पक चुका है यानी फ्राई हो चुका है। तो उसके बाद में हम इसकी चाशनी बना लेते हैं। तो चाशनी बनाने के लिए सबसे पहले हमने लिया है एक Pan. Pan में हमने डाला है आधा कप पानी। तो आधा कप हमने पानी डाला है। उसके बाद में मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ सौ ग्राम शुगर। तो यहाँ पे मैंने सौ ग्राम शुगर डाला है और आधा कप पानी डाला, क्योंकि हमें बहुत ही कम मीठा शकरपारा चाहिए, क्योंकि हम मीठा बहुत ही कम खाते हैं, इसलिए हमें आप अपने स्वाद के अनुसार शुगर लगा सकते हैं इसमें। इसमें शुगर तो इसमें करीब ढाई सौ ग्राम पड़ना चाहिए, क्योंकि जितना हमारा ढाई सौ ग्राम मैदा है तो ढाई सौ ग्राम ही शुगर भी इसमें डाला जाता है। लेकिन हम लोग बहुत कम मीठा खाते हैं, इसलिए मैं सौ ग्राम ही शुगर इसमें ऐड कर रहा हूँ। तो उसके बाद में ये हमारी चाशनी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। तो हम इसमें रंग कार्ड लगा देते हैं ताकि ये चाशनी हमारी जो है बिल्कुल साफ़ हो जाए और एकदम परफेक्ट चाशनी हमारी बन चुकी है। तो उसके बाद में मैं आपको चेक करके दिखा देता हूँ। हमारी चाशनी जो है बिल्कुल चिप चिप सी करनी चाहिए, हमें एक तार वाली चाशनी चाहिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारी चाशनी जो है बिल्कुल चिप चिप कर रही है, एक तार हमारी बन रही है। तो यहाँ पे हमारी चाशनी जो है बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, गैस का फ्लेम जो है वो हम बंद कर देंगे। तो गैस का फ्लेम हमने बंद कर दिया है। उसके बाद में जो हमने फ्राई किए थे शकरपारे वो हमने इसमें डाल देना है और उस अच्छी तरीके से हमने चाशनी को इसमें पिला पिला देना है ताकि अंदर तक हमारी चाशनी इसमें भर जाए। तो इस तरीके से हमने हिलाते रहना है, इधर से उधर से इस तरीके से हमने हिलाते रहना है ताकि अंदर तक चाशनी इसमें भर जाए, कोई दिक्कत ना हो।
और उसके बाद में इस तरीके से इसे बिल्कुल सूख चुका है, यानी हमारा शकरपारा बिल्कुल सूख गया है। तो हम इसके बाद में इसे अच्छी तरीके से हम spatula से खोल लेंगे करछी से, और उसके बाद में हम इसे एक प्लेट में रख लेंगे। तो ये हमारा शकरपारा बिल्कुल सूख के रेडी हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो इसके बाद में हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। यहाँ पे हमने एक प्लेट में निकाल लिया। अब हम एक सर्व करने वाली प्लेट में इसे लगा देंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमने सर्व करने वाली प्लेट में लगा दिया। ऊपर से हमने गार्निश करने के लिए गुलाब की कली पत्ते रखे हैं सूखे हुए, ताकि बिल्कुल परफेक्ट दिखने में लग रहा है और खाने में तो बहुत ही लाजवाब है, क्योंकि ये बहुत ही खस्ता और बहुत ही परफेक्ट पंजाब में बहुत ही फेमस डिश है ये। क्योंकि हर शादियों में शकरपारे, लड्डू ये सब बनाए जाते हैं, ये बहुत ही फेमस है। इसे भाजी में, इसे भाजी कहा जाता है यहाँ पे। तो देखने में जितना बढ़िया लग रहा है उतना खाना खाने में और बढ़िया लगता है, बहुत ही लाजवाब टेस्ट होता है। तो thank you so much guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और रेसिपी के साथ। Thank you so much.